Hey everyone, welcome to Biologie Atees. Nobody talks about how to deal with failure and that's what makes failure so hard to deal with. Success के बात का प्लान तो सब के पास है. लेकिन अगर गलती से फेल हो गए तो फेलियर को कैसे टील करना है? इसके बारे मैं कोई बात ही नहीं करना चाहता. मेरा नाम रेनु का अंत्वाल है. आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को एक सफर में लेकर जाने वाली हूँ. एक ऐसा सफर जहां पर हम सिर्फ सपनों की दुनिया में नहीं जियेंगे, जहां पर हम रियालिटी को फेस करते हुए अपनी सपनों के उडान भरेंगे. तो पूरी कोशिश रहेगी कि आपको इस सफर में मैं रियालिटी फेस करवाते हुए ये सिखाऊं कि जिन्दगी के हर छोटी छोटी अचीवमेंट्स में कैसे खोश होना है और अगर किसी वज़े से हम अपने गोल को हासिन नहीं कर पाते हैं तो उस सिच्वेशन को कैसे फेस करना है. एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा इस वीडियो में मैं फेलियर वर्ट सिर्फ उन लोगों के लिए यूज नहीं कर रही हूँ जो किसी एक्जाम के लिए प्रिपैर कर रहे हैं और एक्जाम वो क्लियर नहीं कर पाते हैं. फेलियर यहाँ पे हर इनसान के लिए यूज हो सकता है जो कि किसी भी सिच्वेशन से गुजर रहा है और उस सिच्वेशन में उसे डाउट है कि कहीं वो हार न जाए. तो अगर आप किसी रिलेशन्शिप वाली प्रॉब्लम में है, जॉब सर्च कर रहे हैं या फिर लाइफ के किसी भी मोर पर खड़े हैं जहाँ पर आपको लगता है कि आपके फेल होने के चांसे हैं तो इस वीडियो को देखना तो जरूर बनता है. सबसे पहले चीज़ जो मुझे लगती है बहुत जरूरी है लाइफ के रियालिटी को फेस काने के लिए वो ये कि फेलियर कभी भी किसी भी इंसान के साथ हो सकता है. ऐसा तो है नहीं कि कुछ लोग अपनी जिन्दगी में सिर्फ फेलियर लेकर ही आए हैं और फेलियर को आप किसी स्केल से नहीं नाप सकते कि यहीं मेरी जिन्दगी का बड़ा फेलियर है यहीं मेरी जिन्दगी का छोटा फेलियर है. अगर हम definition पे जाए तो कहा जाता है failure is lack or absence of success जहां पर आपको success नहीं मिली वो situation आपकी failure की situation है याद रखेगा failure सिर्फ एक situation है एक time पर हुई वी एक घटना है आपके साथ हुआवा एक particular time पर एक experience है failure आपके जिंदगी नहीं है अगर आपके जिंदगी एक किताब है तो failure उस किताब का एक पन्ना है उस पन्ने के basis पर अपनी किताब की identity मत बनाईए हमेशा रखेए कि failure सिर्फ तभी नहीं होता है जब आप किसी exam को clear नहीं कर पाते हैं जब आप जो job चाते थे वो आपको नहीं मिल पाती है या फिर कोई partner आपका relationship proposal reject कर लेता है failure life की हर एक छोटी छोटी stage में है जब हर सुबह आप अपने alarm के बटन को बंद करके वापिस से सोचाते हैं तो वो भी failure है अगर आपके घर में नाश्ता 9 बजे लगता है लेकिन आप 9.15 पर table पर पहुचते हैं तो वो भी failure है जब आपने अपने school में time पर homework submit नहीं किया था तो वो भी failure था जब आपके office में रखे गई meeting के decided time पर आप नहीं पहुच पाते हैं तो वो भी failure है अपनी मर्जी से failure के definition मत बनाईए failure life के हर एक छोटे छोटे moment में बसा है जहां पर आपने उस काम को उस तरीके से नहीं किया जिस तरीके से वो होना चाहिए था तो failure हमारी जंदगी का हिस्सा है it is a part of our life आप failure से भागेंगे तो आप अपनी जंदगी से भाग रहे होंगे failure से भागना नहीं है you need to face it जब आप failure को face करने लग जाएंगे तो ही आप उससे deal करने का तरीका समझ पाएंगे मेरा हमेशा ये मानना है कि failure से बचने का यही तरीका है कि आप हमेशा अपने साथ एक backup plan लेकर चले किसी exam के लिए prepare कर रहे हैं तो mind में इस चीज के लिए भी prepared रहें कि जब भी हम किसी भी चीज के लिए तयारी करते हैं तो probability होती है कि उस चीज में हमें success मिल सकती है या फिर हार भी मिल सकती है हमारे efforts पर depend करेगा कि हम success ज़ादा पापाते हैं या फिर हार के हवाले हो जाते हैं कई बार हमारे efforts 100% होते हैं लेकिन outer circumstances बाहर की situations हमारी life की situations के according नहीं चल पाती हैं जिसके वज़े से हम fail हो जाते हैं तो failure को हमेशा experience के तरह लेते चलिए हमेशा किसी भी exam के लिए job interview के लिए किसी relationship की process में चलते हुए आप जब होते हैं उस situation में तो एक backup plan हमेशा दिमाग में रखे कि अगर ये नहीं हुआ तो मुझे क्या करना चाहिए अगर ये नहीं हुआ तो मैं कैसे इस situation से deal करूँगा इस चीज के लिए भी खुद को prepare करवाएं ताकि अगर आप failure phase भी करें तो आप ready रहें उस failure से deal करने के लिए अब बात करते हैं कि failure को overcome कैसे किया जाए अगर आपके जिन्दगी में failure आ जाता है तो अब इससे आगे कैसे बढ़ा जाए मैं आपको चार तरीके बताऊंगी जिसके तरू मुझे लगता है कि आप failure को deal कर पाएंगे और अपनी life को अच्छे से जी पाएंगे point number one accept it जिस तरीके से जिन्दगी के सफलताओं को आप खुशी से accept करते हैं उसी तरीके से अपनी जिन्दगी की हार को भी accept करना सीखिए जब तक किसी चीज को आप accept नहीं करेंगे तब तक आपको नहीं पता चलेगा कि उससे deal कैसे करना है तो first thing you need to do is accept your failures failures से भागे मत अगर वो failure आपके जिन्दगी में आ गया है तो उसे accept करिए और फिर सोचिए कि अब इस situation से कैसे deal किया जाए point number two speak up बात कीजिए अपने आसपास की लोगों से बात कीजिए जिन लोगों पर आपको भरुसा है उनसे बात कीजिए अगर आप लोगों पर भरुसा नहीं कर पाते हैं खुझ से बात कीजिए एक डायरी पर लिख डालिए जो कुछ भी आपके मन में चल रहा है जितनी बाते आप मन में दबाए रखेंगे उतना जादा चांसे हैं कि आप खुझ को विक्टम फील करवाएंगे और ये विक्टम वाली फीलिंग आपको कभी भी जिन्दगी में खोश नहीं रहने दिंगी Just speak up speak about your problem क्या चीज है जो कि आपको खटक रही है क्या चीज है जो कि आपको जिन्दगी में आगे बढ़ने नहीं दे रही है उस चीज के बारे में या तो खुझ से या औरों से बात कीजिए और solution ढूनने की process में लग जाए Point No.3 Introspect जानिये कि जो failure आपके जिन्दगी में आया वो क्यों आया क्या कुछ गलती आपसे हो गई क्या outer circumstances responsible थे उस failure के लिए जानिये कि ये failure आया क्यों अपने आपको victim मत मानिये कि मेरे साथ ये क्यों हुआ कैसे हुआ अब क्या किया जाए बल्कि ये जानिये कि मेरे साथ अगर ये हो गया है तो किन वज़ाओं से ये मेरे साथ हुआ था उन वज़ाओं को जब आप जान लेंगे तब आप इस चीज को भी accept करेंगे कि failure का होना तो जाइस था तो introspection बहुत ज़रूरी है इस चीज की तह तक जाना बहुत ज़रूरी है कि ये हार ये failure मेरे जिन्दगी में आया क्यों पॉइंट नमब फूर Grow through it आपकी जिन्दगी में failure आपको नीचे गिराने के लिए नहीं आता है हमेशा याद रखेगा failure आपकी जिन्दगी में आपको कुछ न कुछ सिखाने के लिए आता है आपकी जिन्दगी में वो experience बन कर आता है एक improvement opportunity बन कर आता है अपने failure से सीखिए सीखिए कि क्या गलतिया हो गई क्या कम्या रह गई जिस वज़े से मैंने failure को face किया और जब उन गलती और कम्यों के बारे में आप जान जाएंगे तो आप जिन्दगी में आगे बढ़ना भी सीख जाएंगे grow through your failures failure आ गया है तो उस failure को face करने के बाद अब कैसे life में improve करना है उस पर work करिए तो यही चारो तरीके हैं जिनके वज़े से मुझे लगता है कि कोई भी इंसान failure को face करने के बाद भी जिन्दगी बहुत खुशी से जी सकता है accept your failures, speak about it, introspect, grow through your failure एक चीज हमेशा याद रखेगा कि आपके जिन्दगी का एक hard chapter आपकी life की पूरी identity नहीं बनाता है don't let that one hard chapter of your life become your identity who you are today, it all happened for a reason आपा जो कुछ भी है, जिस भी situation में है उसके पीछे कुछ ना कुछ कारण था क्या पता आपके जिन्दगी में failure इसी लिए आना था क्योंकि वो failure चाहता है कि आप जिन्दगी में improvement लाए अपने experiences को और improve करें, अपनी life को और improve करें तो जिन्दगी में आज जहां भी आप हैं अपने present situation को accept करें तब ही आप अपने future को बहुत खुशनुमा बना पाएंगे go through your failures and grow through it अपने failures को face करें, accept करें और उससे grow करना सीखिए all the very best आपके जिन्दगी के हर खुशनुमा experience को आप फील करें आप जिन्दगी बर खुश रहें अगर आपके जिन्दगी में कभी कोई मुश्किल आती है तो उसको साहस के साथ face करें हमेशा याद रखेगा it is always darkest before the dawn भोर से पहले का अंधेरा सबसे डार्क होता है तो जब ही भी आपको लगे कि आपके जिन्दगी में अंधेरा चा रहा है तो याद रखेगा ये अंधेरा indication है कि उजाला आने वाला है आप खुशी deserve करते हैं you deserve the best you deserve the best I hope इस वीडियो को देखने के बाद अगर जिन्दगी में आप कभी भी failure को face करते हैं तो उसको आप अपनी हार नहीं समझेंगे उसको अपनी life का एक experience समझेंगे जो कि अपनी life को improve करने में आपकी मतद करेगा thank you so much for watching this video और मेरी पूरी कोशिश रही कि मैं जितना हो सक्के आपको motivate कर सकूँ इस वीडियो के थूँ अगर आप motivate हुए जिन्दगी को एक अलग नजारी से देखनी की हिम्मत अगर आपको मिली तो please hit the like button and subscribe to my channel for the upcoming videos thank you so much for watching this video